नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर वाई राखी। कैसे हैं आप लोग? स्वागत अभिनंदन करती हूँ आप सभी का। अगर आपने मेरी आज की दो वीडियोस नहीं देखी हैं जहाँ शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है, तो डॉक्टर वाई राखी चैनल पर जाकर उन वीडियोस को ज़रूर देखिए ताकि आपको पता चले कि शुक्र का राशि परिवर्तन आपकी और मेरी ज़िंदगी में क्या बदलाव लेके आने वाला है। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे आज हम एक सुंदर सी ब्यूटीफुल सी कहानी की। बहुत समय पहले की बात है, एक ज्ञानी धार्मिक पंडित एक पानी के जहाज में बैठकर एक देश से दूसरे देश में जा रहा था। बहुत प्राचीन कथा है ये। तो उसने सोचा दूसरे देशों में जाके अपने धर्म का प्रचार करूँगा, लोगों को पूजा पाठ करने का सही तरीका बताऊँगा और मैं इस तरह से फेमस हो जाऊँगा। अब वो पानी के जहाज में बैठा। रात में बड़ी तेज पानी के जहाज में तूफान आया। पानी के जहाज का कुछ हिस्सा टूट गया। एक जहाज को एक किनारे पर खड़ा कर दिया गया। सारे के सारे पानी के जहाज के जो पानी के जहाज को चलाते उन्होंने बोला भाई अभी कुछ घंटे, करीबन आठ से नौ घंटे ये जहाज यहीं खड़ा रहेगा और हम इसको सही करेंगे तब ये चलेगा। अभी पंडित पानी के जहाज में खड़ा खड़ा बोर हो रहा था, तो उसने दूर कहीं देखा तो उसे एक टापू नजर आया। उसने सोचा इस टापू पर जाता हूँ और इस टापू पर जाकर वहां के जो आदिवासी हैं उन्हें धर्म कर्म के बारे में बताता हूँ। तो उसने जो जहाज का सबसे बड़ा अधिकारी था उससे परमिशन ली। तो उसने कहा आप जाओ, एक छोटा नाव क्या तैयार की गई और उसके साथ एक व्यक्ति को भेज दिया गया। वो टापू में पहुंचा, उसे कई तरह के लोग मिले। जब उसे कई तरह के लोग मिले तो उसने बोला तुम धर्म पूजा पाठ कर्म कैसे करते हो? तो उन्होंने बोला बस हम तो इतना कहते हैं भगवान दोनों हाथ उठाकर तू हमारी रक्षा करना, हम चल रहे हैं, हमें गिरने मत देना और भगवान हमारी रक्षा करते हैं। तो उसने बोला नहीं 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 नहीं, ये तो भगवान की पूजा पाठ और पद्धति का कोई तरीका नहीं है। वो वेद पाठी पंडित था, उसे सही तरीका बताया कि भगवान की मूर्ति हो, फल रखो, आवाहन करो, भगवान का विसर्जन करो, भगवान को बुलाओ, फिर भगवान को भेजो, भोग लगाओ, आरती करो, तमाम तरह की बातें। अब वो सिखा सुखू के अपना जहाज में आ गया और जहाज चलने लगा, क्योंकि अब जहाज सही हो गया था। तो वो पानी के ऊपर खड़ा होकर, पानी के जहाज के ऊपर खड़ा होकर वो टापू को देख रहा था कि वहां के आदिवासियों को मैं बाय बाय कर दूं। तो इसने देखा कि तीन चार आदिवासी पानी पर दौड़ कर भाग कर जहाज की तरफ आ रहे हैं और कूद कर जहाज के ऊपर चढ़ गए। तो उसने बोला क्यों आए? कह रहे कि आपने जो पद्धति हमें सिखाई, हमने एक बार तो उससे पूजा की, हो गई, लेकिन आपको आए हुए भी वहां से तीन घंटे हो गए, लेकिन हमने जब दोबारा पूजा शुरू करी तो हम पद्धति भूल गए। आपकी पूजा की पद्धति बिल्कुल सही है, अब आप हमें तरीका दोबारा सिखाओ। तो इस पंडित ने कहा वो सब तो ठीक है, पर तुम पानी के ऊपर कैसे चल रहे थे? पानी के ऊपर कोई नहीं चल सकता। तो बोले कुछ भी नहीं किया हमने तो, हमने दोनों हाथ उठाए, हे ईश्वर, हम हे प्रभु परमपिता परमात्मा तेरा नाम लेकर चल रहे हैं, हमें पानी में गिरने मत देना। और हमने विश्वास की पूंजी को पकड़ा और पानी पर दौड़ने लगे और दौड़कर यहाँ तक पहुंच गए। अब बारी पंडित की थी उनके पैरों में गिरने की, और पंडित उनके पैरों में गिर गया और बोला जिस पद्धति से तुम पूजा करते हो ना, बिना फल फूल, बिना मूर्ति, बिना समय बर्बाद करे, वही भगवान की आस्था और विश्वास की सही पद्धति है। तुम्हें मुझे आज जो चीज सिखाई वो मैं सारी दुनिया को जीवन में कभी नहीं सिखा पाया।
आप सोच रहे होंगे, राखी जी कहानी क्यों सुनाई? हमने दिवाली पूजन किया, हमसे ठीक से नहीं हुआ, हमारा दीपक बुझ गया, हमारे गणेश जी की सूंड दाएँ हैं कि बाएँ हैं, हमसे गलती हो गई, हमें ये तो नहीं करना चाहिए था, हमारे यहाँ पर शंख टूट गया, हमारे यहाँ पर पूजा करते वक्त कपड़ा जल गया, तमाम तरह के कई ख्याल हमारे दिल में आते हैं। हम आ, सामान को, चीज़ों को ज़्यादा महत्व देते हैं भगवान से ज़्यादा, डर कर घबरा कर अपनी पूजा नहीं करते। और अगर विश्वास आस्था सच्ची हो तो हाथ ऊपर उठाकर भगवान से सिर्फ इतना कह सकते हैं कि ईश्वर हम तुझे याद कर रहे हैं, हमें गिरने मत देना। तो भगवान अपने भक्तों को गिरने नहीं देता। तो दिवाली पर अगर आपसे भी कोई चूक हो गई है तो बस दिल से भगवान को याद करिए, वो आपको कभी गिरने नहीं देगा। फिलहाल दीजिए इजाज़त, अपना ध्यान रखिएगा। इंस्टा पर रोज़ सुबह सात बजे से पहले मैं एक वीडियो डालती हूँ, Facebook पेज पर भी मैं रोज़ एक वीडियो डालती हूँ, उन्हें देखिए, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर को। और आज की कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। जय माता दी।